हेलो आल, वेलकम तो रिचार्ज मानर फिर से एक बर मेरे पास रिक्वेस्ट आई है फूट प्रोसेसर को लेकर तो इस बार मुझे रिक्वेस्ट करी गई है कि आप इसमें अनार का जूस निकालना बताईए तो आज ये वीडियो अनार का जूस निकालने के लिए है तो चलिए हम देख लेते हैं कि हमें अनार का जूस निकालने के लिए किन-किन अटैश्मेंट की जरुरत पड़ेगी तो उसके लिए ये वाले अटैश्मेंट की जरुरत होगी तो यह jar वाली lid है, इसका यूज कम नहीं करेंगे, इसके ऑपर की lid हम इसमें लगाएंगे तो चलिए निकालते हैं, अनार का जूस चलिए सबसे पहले एड्जेस्ट कर लेते हैं इसके पारट , जिसे हमें अनार का जूस निकालना है तो यह जुक्त करेंगे और उसके अंदर की यहां पर यूज cloak्ट नहीं करनाuma स्टोच को लिखा और अन्दर लगा दिया और इसके ओप्र कि यहां पर क्लिक की आवाज आएगी तो उसको आने के बाद ही समझे कि यह फिट हो गया है और जो यह कि मैंने सारे अनार चीली है करी बेक के लो अनार थे तो इसको हम सीधे डालेंगे और इसका जूस इसी तरह से निकाल लेंगे तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जार में इसको डाल देंगे तो यह देखिए मैंने फिल कर दी है नार के दाने जार के अंदर थोड़ा सा खाली कर लेते हैं इसमें जादा भर गया है और अब इसको पुश करते हुए और और अन कर देंगे इसको जूसर को फिर से इसको प्रेशर डालेंगे और फिर इसके बाद मुटर को अन करेंगे तो अब मैं दिखाते हो आपको की अनार का जूस कैसा निकला है तो फिर से अनलॉक का बटन प्रेस करते हुए और तो इसको खोल लेंगे तो यह देख सकते हो आप इसमें की एक सेकेंड तो यह आप देख सकते हो कि सारे जो सीड्स हैं वो इसमें निकल आए हैं और जूस निकल चुका है बाहर अब ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर थोड़ा सा पल्प और है जिसे जूस निकाला जा सकता है तो एक बार मैं और ट्राइ करती हूँ इसको निकालने के बाद वापस इसको डालेंगे जूसर के अंदर और देखते हैं इसका जूस और निकल रहा है की नहीं पर पहले कंटे जूस निकला है जैसे मार्केट का आता है उसी तरीके से एकदम पतला और बढ़या जूस निकल गया तो मैं इसको निकाल लेती हूँ और एकबर से डाल कर देखते हैं वाले बीच यह मैंने जार खाली कर लिया है और यह इतना जूस निकला है करीब एक किलो अनार में तो अनार की क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है कि इसमें रस कितना है तो हम एक पर जो इसके सीट से इंको वापस बर इसमें डाल कर देखेंगे कि इसमें से और जूस निकल पाता है कि नहीं हां और जूस निकला आया है इसमें से इसमें तो यह देखे आप यह करीब इतना जूस और निकला है जो सीट्स हमने निकाले थे फर्स टाइम जूस निकालकर तो यह मैं दिखाती हूं आपको यह जूस इतना था पहले और इतना जूस और निकलाया है तो एक बार और चला कर थोड़ा और निकाल सकते हूं कि फॉस्ट मुझे देखने में लग रहा था कि इसमें पल्प और लगा हुआ है तो देखा आपने यह तरीब इतना डेड़ ग्लास जूस निकल गया है एक किलो अनार में से बहुत से अदमन्ध होता है जिनको अनीमिया होता है खून कमी होती हूंके ब हूं